हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं वर्ग और वर्गमूल। वर्ग को हम इंग्लिश में square कहते हैं और वर्गमूल को हम इंग्लिश में square root कहते हैं। आज के वीडियो में हम वर्ग और वर्गमूल को डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि वर्ग है क्या, यानी कि square क्या होता है। तो इसका यहाँ पे परिभाषा है, जब किसी संख्या को उसी संख्या से गुणा करते हैं तो प्राप्त संख्या उस संख्या का वर्ग होता है। जैसे कि दो का वर्ग क्या है, चार। दो का वर्ग यानी कि दो को हम दो से गुना करेंगे। जिस संख्या का वर्ग निकालने के लिए आपको कहा जाए, हमें उसी संख्या से उसको गुना करना होता है और गुना करने के बाद जो उसका फल आता है उसको हम उस संख्या का वर्ग कहते हैं। जैसे कि तीन का वर्ग है नौ, तीन का वर्ग निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तीन गुना तीन बराबर नौ। दस का वर्ग निकालना है तो दस गुना दस बराबर एक सौ। इस तरह से हम किसी भी संख्या का वर्ग निकाल सकते हैं। और वर्ग का इंग्लिश मैंने आपको बताया, वर्ग का इंग्लिश होता है square. वर्ग को क्या कहते हैं, square. हम सबको कम से कम एक से बीस तक वर्ग संख्या याद रखना चाहिए। हम लोग एक से बीस तक वर्ग संख्या देखने से पहले हम वर्गमूल का परिभाषा देख लेते हैं। तो वर्गमूल क्या है? किसी धनात्मक संख्या का, धनात्मक संख्या का मतलब होता है प्लस वाली संख्या, यानी कि वैसी संख्या जिसमें कि माइनस ना लगा हो। तो किसी धनात्मक संख्या का वर्गमूल वह संख्या है जिसे स्वयं से गुणा करने पर दी गई संख्या प्राप्त हो। जैसे कि सोलह का वर्गमूल, सोलह का वर्गमूल है चार। ये जो आपको यहाँ पे चिन्ह दिख रहा है, इस चिन्ह को, इस सिंबल को हम कहते हैं root, ठीक है। और मैंने वर्गमूल का इंग्लिश आपको पहले ही बताया था, वर्गमूल का इंग्लिश होता है square root. वर्गमूल का इंग्लिश है square root. अगर हमें किसी और संख्या का वर्गमूल निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? जैसे कि छत्तीस का वर्गमूल निकालना हो तो छत्तीस का वर्गमूल हो जाएगा छः। तो इस वीडियो में हम वर्गमूल निकालने के तरीके को भी जानेंगे। तो वर्गमूल हम दो तरीक़ों से निकालते हैं, पहला है गुणनखंड विधि और दूसरा है भाग विधि। इन दोनों मेथड को हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। पहले हम एक से बीस तक के वर्ग और वर्गमूल को देख लेते हैं। एक का वर्गमूल है एक, चार का वर्गमूल होगा दो, ठीक है। एक का वर्गमूल एक, चार का वर्गमूल दो, नौ का वर्गमूल तीन। या आप इस तरह से भी इसको पढ़ सकते हैं। एक का square एक होगा, दो का होगा चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस। यानी कि हम जब किसी संख्या का वर्ग निकालते हैं तो उस संख्या को हम दुगुना कर देते हैं। जैसे कि एक का वर्ग निकालना है तो एक गुना एक, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक का square. वर्ग को हम इस तरह से सूचित करते हैं, ठीक है, तो ये हो गया आपका वर्ग। इसका अगर आपको वर्गमूल निकालने के लिए कहा जाए तो आप कैसे निकालेंगे? इसका चिन्ह होता है इस तरह से, एक का वर्गमूल निकालना है तो एक का वर्गमूल एक हो जाएगा, एक का वर्गमूल एक होता है और चार का वर्गमूल दो होता है। तो चार का वर्गमूल हम इस तरह से निकाल सकते हैं, इसको हम कहते हैं root. तो चार का वर्गमूल कितना हो जाएगा? दो। तो आप समझ गए, वर्ग को हम इस तरह से सूचित करते हैं और वर्गमूल जब हमें निकालना होता है तो हम इसको root से सूचित करते हैं। इसको हम square कहते हैं और इसको हम root कहते हैं। चलिए अब आगे का देखते हैं। तीन का वर्ग नौ हो जाएगा, चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास, आठ का वर्ग चौंसठ, नौ का वर्ग इक्यासी, दस का वर्ग सौ, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, चौदह का वर्ग हो जाएगा एक सौ छियानवे, पंद्रह का दो सौ पच्चीस, सोलह का दो सौ छप्पन, सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी, अट्ठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस, उन्नीस का हो जाएगा तीन सौ इकसठ, बीस का चार सौ। तो ये एक से बीस तक वर्ग और वर्गमूल है। इसको आप लोग याद कर सकते हैं, ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा आगे चल के। हमने ये तो समझ लिया कि वर्ग और वर्गमूल क्या होता है। हमने वर्ग का भी परिभाषा देखा और वर्गमूल का भी परिभाषा देखा। अब हम वर्गमूल निकालने के तरीके को जानेंगे। तो जैसा कि हमने अभी पढ़ा था कि वर्गमूल हम दो तरीक़ों से निकाल सकते हैं, पहला है गुणनखंड विधि और दूसरा है भाग विधि। तो पहले हम गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालेंगे। तो मान लीजिए कि हमें नौ का वर्गमूल निकालना है, तो नौ का वर्गमूल तो हम लोग पहले से ही जानते हैं, लेकिन हम इस वीडियो में मेथड सीख रहे हैं वर्गमूल निकालने का। तो पहले गुणनखंड विधि से निकालना है। तो नौ को हम इस तरह से घेर देंगे, जिस तरह से हम एलसीएम निकालते हैं बिल्कुल हम उसी तरह से करेंगे। तो नौ को हम तीन से विभाजित करेंगे, तीन तिया नौ, तो यहाँ पर कितना तीन है? दो तीन है, ठीक है। तो तीन गुना तीन, दो तीन के बदले में हम एक तीन लेंगे, तो ये हमारा क्या हो गया? वर्गमूल, ये हमारा आंसर हो गया। नौ का वर्गमूल हो गया तीन। अब मान लीजिए कि हमें एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालना है, ठीक है। तो हम इसको इस तरह से इस पे root दे देंगे। तो एक सौ चौवालीस का वर्गमूल हम कैसे निकालेंगे? गुणनखंड विधि से। तो हम इस तरह से इसको घेरेंगे जैसे कि एलसीएम निकालते हैं।
उसके बाद इसके आगे का प्रोसेस हम एलसीएम के तरह ही करेंगे। तो दो से हम इसको विभाजित करेंगे, दो सत्ते चौदह, फिर दो दूनी चार, दो तिया छः, दो छक्की बारह। बहत्तर में जब हम दो से भाग देंगे तो कितना आएगा? छत्तीस आएगा। फिर छत्तीस को हम दो से ही विभाजित करेंगे, अट्ठारह आएगा, फिर नौ आएगा, फिर तीन से करेंगे तो तीन आएगा। तो इस तरह से हमारा आ गया। यहाँ पे हम लिखेंगे दो गुना दो गुना दो गुना दो, चार बार यहाँ पर दो है, एक दो तीन चार, और दो बार तीन है तो इसको भी लिखेंगे गुना तीन गुना तीन, ठीक है। इस तरह से हमने लिख दिया। अब यहाँ पर जो भी एक जैसा अंक है उसका हम जोड़ा बनाएंगे। जैसे कि दो चार बार है तो इसका एक जोड़ा हो गया और ये दो जोड़ा इसका हो गया और इसका एक जोड़ा, ठीक है। इस दोनों दो के बदले में हम एक दो लेंगे, गुना का चिन्ह देंगे, फिर इस दोनों दो के बदले में हम एक दो लेंगे और इस दोनों तीन के बदले में हम एक तीन लेंगे। दो गुना दो चार, चार गुना तीन कितना हो गया? बारह। तो हमने अभी देखा था कि बारह का वर्ग एक सौ चवालीस होता है, यानी कि एक सौ चवालीस का वर्गमूल क्या हो गया? बारह। तो इसी तरह से हम और संख्या का वर्गमूल निकाल के देखते हैं। जैसे कि हमें एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल निकालना है, इसको भी हम गुणनखंड विधि से ही निकालेंगे। तो इसको हम दो से विभाजित करेंगे तो पाँच सौ बारह आएगा। फिर इसको हम दो से विभाजित करेंगे तो दो सौ छप्पन आएगा। फिर इसको हम दो से विभाजित कर देंगे तो एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। फिर दो से विभाजित करेंगे, दो छक्के बारह और दो चौके आठ। फिर दो से विभाजित करेंगे, दो तिया छः, दो दूनी चार। फिर दो से करेंगे तो सोलह आएगा। फिर दो से करेंगे आठ आएगा, फिर चार आएगा, फिर दो से करेंगे तो यहाँ पे दो आएगा, ठीक है। इसको आप चाहें तो फिर से कर सकते हैं, दो एकम दो। तो यहाँ पर कितना दो है, तो यहाँ से यहाँ तक जितना भी अंक है उन सबको हम यहाँ पे गुना करेंगे, ठीक है। पहले हम इसको गिनती कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो दस बार हम दो लिखेंगे, दो गुना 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 दो। और एक को हम नहीं लिख रहे हैं, एक को हम इसे गुना करेंगे तो फिर भी उतना ही आएगा। तो कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहाँ भी दस है। तो अब हम इसका जोड़ा बनाएंगे, यानी कि पैर बनाएंगे, एक दो, तीन, चार, पाँच। तो इसका पाँच जोड़ा हमने बनाया, यानी कि हमें दो दो के बदले में एक दो को लेना है, ठीक है। ये एक जोड़ा हो गया तो एक दो हम यहाँ पे लिखेंगे, फिर ये दूसरा जोड़ा दो यहाँ पे लिखेंगे, फिर इससे भी हम एक दो लेंगे, फिर इससे भी हम एक दो ले लेंगे और इससे भी एक दो लेंगे। तो यहाँ पे पाँच जोड़ा हुआ और यहाँ पे हमने पाँच दो लिखा है, ठीक है। इसी तरह से हमें वर्गमूल में लिखना होता है। तो हम इन सबको गुना करेंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। तो इसका वर्गमूल आ गया बत्तीस। एक हज़ार चौबीस का, एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल कितना आ गया? बत्तीस, ठीक है। I hope आपको गुणनखंड विधि वाला वर्गमूल समझ में आ गया होगा। अब हम भाग विधि से वर्गमूल निकाल के देखेंगे। संख्या चाहे कितनी भी लंबी हो, आप दोनों विधि से वर्गमूल निकाल सकते हैं। चलिए हम भाग विधि से वर्गमूल निकाल के देखते हैं। पहले हम एक सौ चवालीस को ही लेते हैं। एक सौ चवालीस का हमें वर्गमूल निकालना है, वो भी भाग विधि से। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक सौ चवालीस, ठीक है। और भाग विधि से वर्गमूल निकालने के लिए हम दो तरह से सिंबल दे सकते हैं। इस तरह से भी दे सकते हैं या हम इस तरह से भी सिंबल दे के वर्गमूल निकाल सकते हैं। ये सब लिखने का तरीका होता है सबका अपना अपना, तो हम किसी भी तरह से वर्गमूल निकाल सकते हैं, लेकिन प्रोसेस सारा सेम ही रहेगा, दोनों में प्रोसेस सेम ही रहेगा। सिर्फ मैंने आपको सिंबल बताया कि इस तरह से आप सिंबल दे के वर्गमूल निकाल सकते हैं। तो चलिए हम 144 का वर्गमूल निकालते हैं। भाग विधि में वर्गमूल निकालने के लिए हमें उन अंकों का जोड़ा बनाना होता है, तो हम दाहिने तरफ से उसका जोड़ा बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पे 144 है, तो हम इस तरफ से शुरू करेंगे इसका जोड़ा बनाना। चार और चार ये दोनों जोड़ा हो गया और ये एक अकेला रह गया, ठीक है। तो एक से बीस तक हमने वर्ग और वर्गमूल देखा था, उसमें हम लोगों ने देखा था कि एक का वर्गमूल एक होता है, या फिर ये कह सकते हैं कि एक का वर्ग एक होता है। तो हमें ये चीज़ पता है कि एक का वर्ग एक होता है, तो हम इसको एक से विभाजित करेंगे और जो हम यहाँ पर लिखते हैं उतना ही हम यहाँ पर भी लिखते हैं, ठीक है। और इसमें हम कैसे लिखते हैं, यहाँ पर हम एक लिखते तो हम यहाँ पर भी एक लिखते हैं, इसी तरह से। तो इस तरह से हम बना रहे हैं। तो एक का वर्ग हो गया एक, तो यहाँ पर हम एक लिखेंगे, ठीक है। और इसको हम माइनस कर देते हैं, एक में एक चला जाएगा तो क्या बच जाएगा, जीरो। तो यहाँ पर हम क्रॉस भी दे सकते हैं। जैसे कि हम भाग में सिंपल भाग जो हम बनाते हैं उसमें हम क्या करते हैं, घटाने के बाद एक अंक को नीचे उतारते हैं, ठीक है। ऊपर वाला जो एक अंक होता है उसको हम नीचे लाते हैं। लेकिन वर्गमूल में हम क्या करते हैं, जो हमने जोड़ा बनाया है उन दोनों अंकों को हम एक साथ नीचे लाएंगे, ठीक है। जोड़े को हम एक साथ नीचे लाएंगे। हम इसमें ऐसा नहीं करते हैं कि ये वाला चार हम पहले ले लेंगे और फिर ये वाला बाद में, इस तरह से हम वर्गमूल में नहीं करते हैं। यहाँ हमने जोड़ा बनाया है तो इन दोनों को हम एक साथ नीचे लाएंगे। तो चौवालीस है, यहाँ पे हम चौवालीस लिखेंगे और यहाँ पर हम इसको जोड़ देंगे, एक और एक को जोड़ देंगे, ठीक है। एक और एक को हम जोड़ेंगे, दो हो जाएगा। अब यहाँ पर जो हमने दो लिखा है, हमें यहाँ पर ये देखना है कि हम इसको ऐसी कौन सी संख्या से गुना करें जिससे कि हमारा ये वाला संख्या आ जाए। वैसे तो हम लोग जानते हैं कि 22 गुणे दो करेंगे तो हमारा 44 आ जाएगा, लेकिन हम ये मान लेते हैं कि हमें नहीं पता है कि हम किस संख्या को किससे गुना करेंगे जो हमारा चौवालीस आएगा। तो, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जिस भी अंक को लिखेंगे उसी अंक को हम नीचे लिखेंगे, यानी कि हम जिस अंक को यहाँ पर लिखेंगे उसी अंक को हम गुने में देके उसी से गुना करेंगे। जैसे कि देखिए 22 गुना दो करने पर चौवालीस होता है, तो यहाँ पे दो लिखेंगे तो ये 22 बन गया और गुना दो, इस तरह से हमें करना होता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए गुना का चिन्ह दे दिया है, तो यहाँ पे हमें गुना ही करना होता है। तो दो गुना दो करेंगे चार हो जाएगा, दो गुना दो करेंगे चार हो जाएगा। मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रही थी कि जिस भी अंक को हम यहाँ पर लिखते हैं उतना ही हम नीचे भी लिखते हैं, उसी से हम गुना करते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम यहाँ पर एक लिखते तो यहाँ पर भी एक लिखते, यहाँ पर चार लिखते तो यहाँ पर भी चार लिखते, यहाँ पर पाँच लिखते तो यहाँ पर भी पाँच लिखते, तो यहाँ पर पाँच लिखते और यहाँ पर भी पाँच लिखते तो पच्चीस गुना पाँच हो जाता। यहाँ पर तीन लिखते और यहाँ पर भी तीन लिखते तो तेईस गुना तीन हो जाता, और जितना भी होता उसको हम यहाँ पर लिखते, ठीक है। हमें यहाँ पर ये ध्यान देना होता है कि हम जिस संख्या को, जिस संख्या में हमें भाग देना होता है वो संख्या उस संख्या से छोटी हो या उसके बराबर हो, ठीक है। जैसे कि हम दो से भाग देते हैं आठ में, ठीक है, तो दो दूनी चार, दो दूनी चार यहाँ पे हम खिलाएंगे, या दो तिया छः, सॉरी दो तिया छः होगा, दो तिया छः, तो आठ में से छः जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, तो यहाँ हमें ये ध्यान रखना होता है कि ये जो भाज्य है, ये जो भाज्य संख्या है, इसमें जो भी अंक हम खिला रहे हैं वो या तो इसके बराबर होना चाहिए या इससे छोटा होना चाहिए, तो ये हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो उसी तरह से हमें वर्गमूल में भी ध्यान रखना होता है, जिस संख्या में खिला रहे हैं वो संख्या या तो उसके बराबर होना चाहिए या उससे छोटा होना चाहिए।
तो यहाँ पर बाईस गुना दो, बाईस गुना दो किया हमने तो चौवालीस आया, तो इसके बराबर ये आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, चौवालीस में से चौवालीस को माइनस कर देंगे तो कुछ नहीं बचेगा। तो यहाँ पर हम क्रॉस दे सकते हैं और यहाँ पर भी हमें लिखना है, हम जो भी संख्या यहाँ पर लिखेंगे उसी संख्या को हम यहाँ पर भी लिखेंगे, ठीक है। और यही हमारा आंसर है। बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, या क्या कह सकते हैं एक सौ चौवालीस का वर्गमूल होता है बारह। आई होप आपको ये सारा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो चलिए आगे का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। एक दो क्वेश्चन अभी हम देखेंगे जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए अब हम पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल निकाल के देखते हैं। पाँच सौ छिहत्तर हम पता करते हैं कि पाँच सौ छिहत्तर किसका वर्ग है, ठीक है। तो इसका हम वर्गमूल निकालेंगे तो इसको भी हम जोड़ा बनाएंगे। तीन अंक है, देखिए चार अंक रहता है तो उसमें दो जोड़ा बन जाता है। अगर यहाँ पे एक रहता या फिर दो रहता तो एक जोड़ा ये और दो जोड़ा, दूसरा जोड़ा ये वाला बन जाता। लेकिन तीन अंक है तो तीन अंक में हम किस तरह से बनाते हैं, दाहिने तरफ से हम शुरू करते हैं। तो एक जोड़ा ये वाला हो गया और दूसरा ये वाला, तो ये जोड़ा नहीं है, जोड़ा सिर्फ यही वाला है, ये तो अकेला है। तो हमें एक से दस तक के वर्ग में देखना है कि उसमें पाँच से छोटा या फिर उसके बराबर किसका वर्ग है। देखिए एक का वर्ग हम करते हैं तो एक आता है, दो का वर्ग करते हैं तो चार आता है, तीन का वर्ग करते हैं तो नौ आ जाता है, तो नौ पाँच से बड़ा है और चार पाँच से छोटा है, यानी कि दो का वर्ग। तो हम यहाँ पर दो से इसको विभाजित करेंगे, दो लिखेंगे। यहाँ पर हमने दो लिखा तो यहाँ पर भी हम दो लिखेंगे। तो दो गुने दो कितना हो गया, चार हो गया। तो पाँच में से चार जाएगा तो एक हो जाएगा और ये जोड़ा नीचे आ जाएगा। और यहाँ पर, यहाँ पर हमें क्या करना होता है, जोड़ना होता है। यहाँ पर हम इन दोनों को गुना करते हैं, इन दोनों को गुना करके यहाँ पर लिखते हैं, लेकिन हम नीचे जो यहाँ पर दो लिखेंगे उसको हम जोड़ेंगे, दो प्लस दो चार। यहाँ पे हमें गुना नहीं करना होता, यहाँ पे हमें जोड़ना होता है। तो हमने चार लिखा। अब हमें ये सोचना है कि हम चार में ऐसी कौन सी संख्या से गुना करें जिससे कि हमारा एक सौ छिहत्तर आ जाए। तो इसका एक छोटा सा ट्रिक है। देखिए यहाँ पर हमें क्या लाना है, एक सौ छिहत्तर लाना है। तो हमें एक से दस तक के वर्ग में ये देखना है कि ऐसी कौन सी संख्या है जिसके, जिसके वर्ग के लास्ट में छः आता हूँ। चलिए एक बार हम इसको देखते हैं। देखिए एक से दस तक में देखिए कि किसमें लास्ट में छः आ रहा है। देखिए एक का वर्ग करते हैं तो एक आता है, दो का वर्ग करते हैं चार आता है, तीन में नौ आता है, चार में सोलह आता है। तो चार में देखिए लास्ट में छः आ रहा है और छः का वर्ग करते हैं तो इसमें भी लास्ट में छः आ रहा है, छत्तीस में लास्ट में छः है। बस हमें दस तक में देखना है। तो चार और छः में लास्ट में छः आ रहा है। चार का वर्ग करने पर सोलह आता है तो सोलह सोलह के लास्ट में क्या रहता है, छः रहता है। फिर छः का वर्ग करते हैं तो छत्तीस आता है, छत्तीस के लास्ट में क्या रहता है, छः रहता है। तो इन दोनों के लास्ट में छः आ रहा है। तो यही चीज़ हमें याद रखना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी लास्ट में छः है, तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा समझना होगा कि हम इसमें या तो चार से गुना करेंगे या फिर छः से गुना करेंगे, तभी लास्ट में छः आएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया था, जैसे कि हमने यहाँ पे बाईस गुना दो किया था, दो से यहाँ पे हमने गुना किया तो नीचे भी हमने दो से गुना किया। तो यहाँ पे मान लीजिए कि हम चार से चार को चार से गुना कर रहे हैं तो नीचे भी हम चार लिखेंगे, ठीक है। तो चार गुना चार करेंगे, चार चौके सोलह हो जाएगा, सोलह का छः और बाकी एक, फिर चार चौके सोलह और एक सत्रह। तो ये हमारा चार से गुना करने पर ही एक सौ छिहत्तर आ गया। तो यहाँ पर हम चार से ही गुना करेंगे। यहाँ पर हमने चार लिखा तो यहाँ पर भी हम चार लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पर भी हम चार लिखेंगे। तो देखिए चार गुना चार करेंगे, चार चौके सोलह, सोलह का छः बाकी एक, चार चौके सोलह एक सत्रह, तो कितना हो गया एक सौ छिहत्तर। एक सौ छिहत्तर में से हम एक सौ छिहत्तर को माइनस कर देंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि इकट्ठी। तो हमारा वर्गमूल क्या आ गया, हमारा वर्गमूल आ गया चौबीस, ये हमारा आंसर हो गया। और एक सौ चवालीस का वर्गमूल हो गया बारह। तो इसी तरह से हम वर्गमूल निकालते हैं। तीन अंकों वाला वर्गमूल तो हमने निकाल लिया, अब हम चार अंकों वाला वर्गमूल निकालते हैं। जैसे कि हम एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल एक बार निकाल के देखते हैं। एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल हमने गुणनखंड विधि से निकाला था, अभी हम भाग विधि से इसका वर्गमूल निकालेंगे। एक हज़ार चौबीस, तो इसमें दो जोड़ा बनेगा। इस तरफ से हम जोड़ा बनाएंगे दाहिने तरफ से, तो देखिए ये एक जोड़ा हो गया और दूसरा जोड़ा ये वाला हो गया, तो दो जोड़ा हो गया। अब हमें यहाँ पर ये देखना है कि दस से छोटा वर्ग कौन सा है। एक का वर्ग निकालेंगे तो एक होगा, दो का वर्ग निकालेंगे तो दो चार हो जाएगा, तीन का वर्ग निकालेंगे तो नौ होगा और चार का वर्ग निकालेंगे तो सोलह हो जाएगा। तो सोलह तो दस से बड़ा है, तो हम इससे छोटा इसमें खिलाएंगे। तो तीन का जो वर्ग होता है नौ होता है, तो तीन से हम इसको विभाजित करेंगे, तीन, और यहाँ पर भी हम तीन लिखेंगे, तीन गुना तीन नौ हो गया, तो दस में से नौ जाएगा तो एक आ जाएगा, ठीक है। और इस जोड़े को हम नीचे लाएंगे यानी कि चौबीस को, नीचे ला लिया हमने और यहाँ पर हम तीन लिखेंगे। जितना यहाँ पर होता है उतना ही हम यहाँ पर लिखते हैं, लेकिन इन दोनों को हम यहाँ पर क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। तीन और तीन कितना हो गया, छः। अब हमें यहाँ पर एक चीज़ ये देखना है कि इसको हम छः में हम किस संख्या से गुना करेंगे जो हमारा एक सौ चौबीस आ जाए। तो हमें गुना कैसे करना है ये तो हमने दो बार देखा यहाँ पे वर्गमूल में कि हम जिस भी अंक को यहाँ पर लिखेंगे उतना ही अंक हम नीचे भी लिखेंगे और उन सबको हम गुना करेंगे, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर एक लिखेंगे तो यहाँ पर भी हम एक लिखेंगे तो इकसठ गुना एक हो जाएगा। यहाँ पर हम दो लिखेंगे तो यहाँ पर भी दो लिखेंगे तो बासठ गुना दो हो जाएगा। तो इसी तरह से हमें गुना करना होता है। तो इसके लास्ट में क्या है, चार है। तो हम एक से दस तक जो वर्ग याद रखेंगे उससे हमें ये फ़ायदा होगा कि हमें इतना याद रहेगा कि किस वर्ग के आ, किस वर्ग संख्या के लास्ट में कितना आता है। जैसे कि एक का वर्ग निकालना हो तो एक आता है, एक गुना एक करते हैं तो एक ही आता है, दो गुना दो करते हैं तो चार, तीन गुना तीन करते हैं नौ, चार गुना चार करते हैं तो सोलह। तो सोलह जो आया उसके लास्ट में क्या है, सोलह, एक और छः, तो लास्ट में क्या है, छः है। तो ये चीज़ हमें याद रहेगा, इसीलिए हमें कम से कम एक से दस तक का वर्ग याद रखना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर लास्ट में चार है, हम दस तक के वर्ग में वैसी संख्या को ढूंढेंगे जिसके लास्ट में चार हो। जैसे कि हम दो का वर्ग निकालते हैं तो क्या होता है, चार, ठीक है। फिर हम आठ का जब वर्ग निकालते हैं तो उसके लास्ट में क्या होता है, चार होता है। आठ गुना आठ करते हैं तो कितना होता है, आठ गुना आठ चौंसठ। चौंसठ जो हम इस तरह से लिखते हैं तो यहाँ पे क्या है, लास्ट में चार है। और दो का वर्ग निकालते हैं तो चार होता है। तो एक से दस तक में दो और आठ, दो के वर्ग में और आठ के वर्ग में ही लास्ट में चार आता है। इसमें तो एक ही अंक है तो इसमें भी, इसमें चार है, एक ही अंक है लेकिन चार है, और इसमें दो अंक है तो इसके लास्ट में चार है। तो हमें वैसी ही संख्या चाहिए जिसके कि लास्ट में चार आता हो। तो पहले हम इसमें दो से गुना करके देखते हैं। हम यहाँ पे साइड में गुना कर लेंगे, देखिए छः लिखेंगे, दो से गुना करके देखना है तो दो यहाँ पर लिखेंगे और फिर हम दो नीचे भी लिखेंगे। इन सबको हम गुना कर देंगे। दो गुना दो चार, दो गुना छः बारह, बारह हो गया। तो बासठ गुना दो एक सौ चौबीस हो गया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बासठ यानी कि दो, और यहाँ पर भी दो लिखेंगे और यहाँ पर भी हम दो लिखेंगे। तो दो दूनी चार, दो गुना छः बारह। तो एक सौ चौबीस में से एक सौ चौबीस जाएगा तो कुछ भी नहीं बचेगा, यानी कि जीरो बचेगा। तो इसको हम यहाँ पे क्रॉस भी दे सकते हैं। तो हमारा एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल कितना आ गया, बत्तीस। तो दोस्तों आज का ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट होता है एंड I hope आपको ये सारा क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।